Hey guys and welcome back. तो ये हम लोग का थर्ड पार्ट है हम लोग के मूवीज़ ऐप का, जिसके अंदर हम लोग अपना मूवी ऐप क्रिएट कर रहे हैं। बेसिकली जिसके अंदर हम लोग अपने मूवी को स्ट्रीम भी कर सकते हैं, वेदर वो मूवी अभी हम लोग का रिलीज़ हो रहा है या फिर कुछ टाइम पहले हम लोग का ऑलरेडी रिलीज़ हो चुका है, तो किसी भी टाइप की मूवी को हम लोग यहाँ पे ऑनलाइन स्ट्रीम कर सकते हैं। तो बेसिकली हम लोग अपने इसी वाले वेबसाइट को क्रिएट कर रहे हैं जिसका ऑलरेडी हम लोगों ने दो पार्ट अपलोड कर रखा है। तो एग्जाम्पल के लिए देखिए तो यहाँ पर अब हम लोग के और भी नए पार्ट्स आ चुके हैं और भी नई मूवीज़ यहाँ पर आ चुकी हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ से अपने टैरोट को प्ले करूँ तो यहाँ भी देखो ये हम लोग का बहुत ही स्मूथली वर्क कर रहा है। अगर मैं इसको थोड़ा सा यहाँ से 38 मिनट पे लेके जाऊँ तो ये हम लोग का 38 मिनट से रेंडर होगा। तो ये देखो ये हम लोग का मूवी एकदम प्रॉपरली वर्क कर रहा है। यहाँ से हम लोग इसके क्वालिटी को भी चेंज कर सकते हैं, यानी कि जो भी चीज़ चाहें हम लोग वो बेसिकली कर सकते हैं। और अगर मैं यहाँ पे आकर के देखूँ कि ये जो हम लोग का टैरोट मूवी है ये हम लोग का कब रिलीज़ हुआ है, तो ये देखो आप, ये हम लोग के थर्ड मई को रिलीज़ हुआ है और ये हम लोग की वेबसाइट के अंदर दिख भी रहा है। तो बेसिकली हम लोग अब अपने इस वाले यानी कि तीसरे पार्ट के अंदर हम लोग अपने इस जॉनरा सेक्शन को भी क्रिएट करने वाले हैं। बेसिकली ये हम लोग जॉनरा को जैसे अपने सेलेक्ट करते हैं उस वाले सेक्शन को हम लोग क्रिएट करेंगे कि किसी भी हम लोग पर्टिकुलर जॉनरा को सेलेक्ट करके उससे रिलेटेड मूवीज़ को हम लोग गेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ से एडवेंचर को सेलेक्ट करूँ तो यहाँ पे हम लोग के सारे के सारे एडवेंचर्स रिलेटेड मूवी आ रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे एनिमेशन को सेलेक्ट करूँ तो यहाँ पे जितने भी मूवीज़ आएंगे सब हम लोग के एनिमेशन होने वाले हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं स्क्रॉल डाउन करूँ, यहाँ से अपने पेजिनेशन के थ्रू हम लोग अपने अगर नेक्स्ट पेज को हिट करें तो यहाँ पे भी जितने भी हम लोग के मूवीज़ आएंगे सब हम लोग के एनिमेशन रिलेटेड होंगे। बट अभी तक हम लोगों ने अपने वेबसाइट के अंदर यहाँ पे सिंपल एक टेक्स्ट शो कराया हुआ है जो कि हम लोग का एक्शन है। तो इसको अब हम लोग रिप्लेस करेंगे अपने इस ड्रॉप डाउन मेन्यू की हेल्प से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। तो अगेन इस ड्रॉप डाउन के लिए हम लोग अपने सैट सी एन का कंपोनेंट एक यूज़ करने वाले हैं। बट और उससे पहले हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने वी एस कोड के अंदर आते हैं। तो यहाँ पे देखो हम लोग अपने वी एस कोड के अंदर आ चुके हैं, जिसके अंदर बेसिकली हम लोगों ने अपने टीवी शो कार्ड को क्रिएट कर दिया था। यहाँ पे एक एरर है, वो एरर इसलिए है क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे अभी इंटरफेस नहीं क्रिएट किया है। तो सिंपल जैसे हम लोग का यहाँ पे मूवी कार्ड का ये इंटरफेस है, बिल्कुल सिमिलर हम लोग के इस टीवी शो कार्ड के लिए भी इंटरफेस हम लोग का क्रिएट होगा। तो अगर मैं अपने इस वाले इंटरफेस को हिट करूँ तो यहाँ पे ये आप जो इंटरफेस देख रहे हो बिल्कुल हम लोग का सिमिलर होगा। तो आप इसको क्रिएट करना, अगर आपसे क्रिएट ना हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताना, मैं इसको सॉल्व कर दूंगा। हालांकि अभी हम लोग इसको सॉल्व कर देते हैं थोड़ी देर में। तो हम लोग अब यहाँ पे क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग अपने जॉनरास को क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ से मैं अपने सारे टैब्स को सबसे पहले तो क्लोज़ करता हूँ और यहाँ से इसको सेव करके इन सारे को मैं कोलैब करके अगेन अपने एस आर सी के अंदर आता हूँ और अपने कंपोनेंट्स के अंदर आता हूँ मैं। और यहाँ पे अपने कंपोनेंट्स के अंदर मैं एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ।
जो कि होगा हम लोग का जॉनरा डॉट टी एस एक्स, और यहाँ पे आर ए एफ सी का मैं यूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हम लोग का एक सिंपल जॉनरा क्रिएट हो गया, ठीक। इसको अब हम लोग सेव करते हैं। अब ये जो हम लोग का जॉनरा है, इस जॉनरा को हम लोग अपने नेविगेशन के अंदर यूज़ कर रहे हैं। बेसिकली यहाँ पे ये रहा हम लोग का वेबसाइट, तो यहाँ पे ये रहा हम लोग का नेविगेशन। तो इसको हम लोग रिप्लेस कर देंगे अपने इस वाले हम लोग कंपोनेंट से। तो यहाँ से अब हम लोग क्या करते हैं, अपने नैव बार कंपोनेंट के अंदर आते हैं और यहाँ पे देखो तो ये रहा हम लोग का एक्शन। तो मैं अब सिंपल इस एक्शन को रिप्लेस कर दूँगा अपने जॉनरा कंपोनेंट से। सेव करते हैं इसको। अगेन अगर हम लोग अपने ब्राउज़र के अंदर आएँ तो यहाँ पे देखो सिंपल हम लोग का जॉनरा लिख के आ रहा है। अब यहाँ पे हम लोग को अपने ड्रॉप डाउन को क्रिएट करना है। तो हम लोग क्या करते हैं, अपने सेट सी एन के अंदर आते हैं और यहाँ पे आकर के मैं कंट्रोल के प्रेस करके एक ड्रॉप डाउन मेन्यू को सर्च करता हूँ। तो ये रहा हम लोग का ड्रॉप डाउन मेन्यू। बेसिकली इसी मेन्यू को हम लोग क्रिएट करेंगे, ठीक। अब यहाँ से अगर हम लोग थोड़ा सा नीचे आएँ तो मैं अपने इस वाले को सेलेक्ट करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे आप देखो तो डॉट हम लोग का दिख रहा है और मैंने अपने ऑफिशियल वाले वेबसाइट के अंदर भी डॉट का ही यूज़ किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से आकर के हम लोग अपने इस वाले का कोड यहाँ से कॉपी करेंगे, बट उससे पहले हम लोग को अपने इस ड्रॉप डाउन को इंस्टॉल करना होगा। तो ये रहा हम लोग का कमांड, इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आकर के अपने सेकेंड टर्मिनल के अंदर इसको पेस्ट करके रन कर देते हैं। तो यहाँ पे ये जब तक हम लोग का इंस्टॉल हो रहा है, मैं यहाँ से अपने इस वाले कोड को कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो बेसिकली हम लोग को यहाँ पे अपने ये पूरे के पूरे यहाँ से बटन से लेकर के मैं इसको कॉपी करता हूँ, ठीक। और इसको अपने वी एस कोड के अंदर हम लोग पेस्ट कर देते हैं। अपने जॉनरा वाले सेक्शन के अंदर यहाँ पे इसको हटा के यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक। करंट में ये हम लोग का एरर देगा क्योंकि हम लोग का यहाँ पे अभी ड्रॉप डाउन का जितना भी ये हम लोगों ने इंपोर्ट किया हुआ है वो करेंटली हम लोग का इंस्टॉल हो रहा है, ठीक। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, अब यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग स्क्रॉल डाउन करते हैं। अब यहाँ पे मैं अपने यहाँ से लेकर के अपने रिटर्न के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं उन सबको मैं कॉपी करता हूँ और अगेन मैं इसको यहाँ पे रिप्लेस करके इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अभी भी ये हम लोग का इंस्टॉलिंग हो ही रहा है तो इसको हम लोग कंप्लीट हो जाने देते हैं और यहाँ से हम लोग React डॉट यूज़ स्टेट को हटा देते हैं। यूज़ स्टेट को हम लोग यहाँ से सिंपल इंपोर्ट कर देते हैं ताकि हम लोग का कोई एरर ना आए, ठीक। सेव करते हैं, देखो तो यहाँ से हम लोग का सारा एरर गायब हो चुका है। एक बार हम लोग अपने ब्राउज़र के अंदर भी आकर के चेक कर लेते हैं कि ये प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे देखो ये हम लोग का एकदम प्रॉपर वर्क कर रहा है। तो मैं इस पर अगर क्लिक करूँ तो ये देखो हम लोग का ड्रॉप डाउन बॉक्स आ रहा है, जिसको अभी हम लोग थोड़ा सा इसमें सी एस चेंज करके इसको हम लोग मॉडिफाई कर देंगे। तो चलिए उसको मॉडिफाई करने से पहले अब यहाँ पे ये हम लोग का जितना भी जॉनरा हम लोग को दिख रहा है ये एक्चुअल में आ कहाँ से रहा है, तो अगेन ये हम लोग के टी एम डी बी के थ्रू मिल रहा है हम लोग को। तो अगेन मैं क्या करता हूँ, यहाँ से अपने टी एम डी बी के अंदर आता हूँ और यहाँ से मैं अगर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करूँ तो यहाँ पे आपको देखो ये रहा हम लोग का जॉनरा का सेक्शन, जिसके अंदर हम लोग अभी करेंट में मूवी लिस्ट को ही अप्लाई करेंगे, ठीक। तो यहाँ से मैंने अपने मूवी लिस्ट को ओपन किया है। तो यहाँ पे देखो हम लोग अपने इस वाले एंड पॉइंट पे आ गए हैं, जो कि है हम लोग का A P I T M D B genre movie list. अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ से ट्राई it पे क्लिक करता हूँ।
तो ये क्या करेगा, ये वाले हम लोग के एंड पॉइंट को हिट करेगा और यहाँ पे जितने भी हम लोग के जॉनरास हैं ये सारे के सारे जॉनरा हम लोग को यहाँ पे दिख रहे हैं, ठीक है। अब हम लोग बेसिकली क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम लोग के पास दो अप्रोच है। पहला अप्रोच ये है कि यहाँ पे जितना भी आपको जॉनरा दिख रहा है, ये जो जॉनरा है इसको हम लोग या तो अपने इस वाले एंड पॉइंट को हिट करके ले लें या फिर हम लोग अपने इस जॉनरा को यहाँ से कॉपी पेस्ट कर दें। तो मेरे हिसाब से यहाँ से कॉपी पेस्ट करना ज़्यादा बेटर ऑप्शन है हम लोग के लिए। क्यों? क्योंकि लेट्स सपोज़ that कि हम लोग अपने वेबसाइट के अंदर कुछ जॉनरा को शो नहीं करना चाहते हैं। लेट्स सपोज़ that कि मैं यहाँ पे क्राइम वाले जॉनरा को शो नहीं करना चाहता हूँ, तो हम लोग सिंपल अपने ऑब्जेक्ट को मॉडिफाई कर सकते हैं। इवन तो हम लोग यहाँ से इसको फेच करके अपने स्टेट के अंदर स्टोर करके फ़िल्टर डाउन भी कर सकते हैं, बट मेरे हिसाब से ये ज़्यादा बेटर अप्रोच रहेगा हम लोग के लिए कि मैं यहाँ से अपने इस वाले ऑब्जेक्ट को कॉपी करूँ और अपने सेम कंपोनेंट के अंदर एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लूँ और इस वाले डेटा को स्टोर कर लूँ। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं अपने इसी वाले अगेन अपने जॉनरा वाले पेज के अंदर आता हूँ और यहाँ पे आकर के मैं सेम अपने ऑब्जेक्ट को क्रिएट करता हूँ। अब यहाँ पे देखो तो जो मैंने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है ये हम लोग का एक जॉनरा लिस्ट नाम का एक ऑब्जेक्ट है, जिसके अंदर बेसिकली हम लोग का आईडी है और साथ ही साथ हम लोग के जॉनरा का नेम है। अब ये हम लोगों ने यहाँ पे सिंपल अपने इस ऑब्जेक्ट को कॉपी पेस्ट कर लिया। अब यहाँ पे ये हम लोग के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है क्योंकि हम लोग को एक्स्ट्रा एंड पॉइंट को हिट नहीं करना होगा अपने जॉनरा को गेट करने के लिए, क्योंकि ये अगर आप डेटा को देखो तो ये डेटा एक तरह से हम लोग का स्टैटिक डेटा है, ये ओवर टाइम हम लोग का मॉडिफाई नहीं होता है। तो ये बेटर ज़्यादा ऑप्शन है हम लोग के लिए कि इसको हम लोग यहीं पे अपने पेज के अंदर ही स्टोर कर लें, इसको स्टैटिक बना लें हम लोग, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग अपने इस एंड पॉइंट को हिट नहीं कर रहे हैं। अब यहाँ पे आप देखो ध्यान से, तो यहाँ पे हम लोगों के पास दो डेटा है, एक हम लोग के पास आईडी है, एक हम लोग के पास नेम है। तो नेम तो बेसिकली हम लोग के जॉनरा के नेम शो कर रहा है, बट ये जो हम लोग का आईडी है, इसी आईडी की बेस पे हम लोग का फ़िल्टर डाउन होता है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं अपने अगेन टीएमडीबी को हिट करता हूँ और यहाँ से हम लोग आते हैं अपने कहाँ गया डिस्कवर के अंदर, अपने मूवीज़ के अंदर हम लोग आते हैं, ठीक है। मैं थोड़ा सा अगर स्क्रॉल डाउन करूँ तो यहाँ पे देखो ये रहा हम लोग का पूरा का पूरा क्वेरी परम्स। अगर मैं क्वेरी परम्स के अंदर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करूँ तो यहाँ पे आपको जॉनरा दिखेगा, तो यहाँ पे विद जॉनरा हम लोग का आ रहा है। तो ये जो हम लोग का विद जॉनरा है, इसके अंदर बेसिकली हम लोग अपने जॉनरा के आईडी को पास करते हैं, ठीक। तो लेट्स सपोज that कि मैं यहाँ पे करंट में इसको अभी ट्राई it करता हूँ, तो यहाँ पे हम लोग के सारे के सारे ट्रेंडिंग मूवीज़ हम लोग को आ रहे हैं यहाँ पे। लेट्स सपोज that यहाँ पे देखो kingdom of planet of apes वगैरह आ रहा है। तो मैं यहाँ पे एक चीज़ करके दिखाता हूँ आपको। मैं यहाँ से अगेन अपने वी एस कोड के अंदर आता हूँ और अपने एनिमेशन वाले आईडी को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, जो कि है हम लोग का 16, और इसी सिंपल आईडी को मैं यहाँ पे आकर के ये रहा हम लोग का विद जॉनरा, इसके अंदर मैं पेस्ट करता हूँ। अब मैं अगेन मैं भी यहाँ से ट्राई इट करना है क्या हम लोग को? अगेन मैं यहाँ पे अगर ट्राई इट करता हूँ तो लेट सपोज that देखते हैं हम लोग के पास यहाँ पे जो डेटा है वो क्या आ रहा है। तो यहाँ पे देखो हम लोग के पास एक पो आया। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ से अगेन अपने फ़िल्टर के अंदर आऊँ तो यहाँ पे कुंग फू पैंडा फोर आ रहा है हम लोग के पास, और यहाँ पे हम लोग का कुंग फू पैंडा फोर आ रहा है। अगले वाले के अंदर हम लोग के पास द गैरफील्ड आ रहा है, उसके बाद हम लोग के पास इनसाइड आउट आ रहा है। यानी कि हम लोग का जो यहाँ पे आईडी जो हम लोग को मिल रहा है यहाँ से, ये जो आईडी है इसी आईडी को हम लोग अपने मूवी के अंदर पास करेंगे क्वेरी की तरह। तो यहाँ पे बेसिकली हम लोग का अप्रोच क्या होने वाला है कि यहाँ पे हम लोग एक सबसे पहले कार्ड को क्रिएट करेंगे, ठीक है। और जैसे ही हम लोग कार्ड के अंदर किसी भी हम लोग जॉनरा को सेलेक्ट करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक्चुअल में यहाँ से लेट्स सपोज that कि मैंने अपने ड्रॉप डाउन से यहाँ से एनिमेशन को सेलेक्ट किया, तो मैं अपने इस एनिमेशन वाले आईडी को एक स्टेट के अंदर स्टोर करूँगा और उस वाले स्टेट वाले वैल्यू को हम लोग लेंगे और अपने यहाँ पे जो हम लोगों ने हुक्स क्रिएट किया हुआ है यूज़ मूवी लिस्ट के अंदर, यहाँ पे हम लोग एक अपना क्वेरी परम्स का यूज़ करने वाले हैं और उस क्वेरी परम के अंदर हम लोग उसी पर्टिकुलर अपने जॉनरा आईडी को पास कर देंगे। सुनने में थोड़ा सा ये हम लोग का ओवरवेलमिंग लग रहा है, बट चलिए इसको स्टार्ट करते हैं क्रिएट करना, बहुत ही ईजी है। तो यहाँ पे देखो हम लोगों ने अपने इस जॉनरा लिस्ट का हम लोगों ने यूज़ कर लिया है। तो सिंपल से हम लोग अपने इस जॉनरा लिस्ट के ऊपर सबसे पहले तो मैप करते हैं। उससे पहले मैं यहाँ से यहाँ पे जितना भी हम लोग का एक्स्ट्रा चीज़ है उन सारी चीज़ों को मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसको रिमूव करता हूँ। तो जैसे ही मैंने उसको रिमूव किया, यहाँ पे हम लोग के पास एक एरर आ रहा है। तो इस एरर को हम लोग यहाँ से पहले सबसे पहले इसको ही हटा देते हैं। इसको मैं सेव करता हूँ, ठीक है। और यहाँ से हम लोग अपने इस वैल्यू को रिमूव करते हैं, या फिर मैं यहाँ से अपने इन दोनों एक्स्ट्रा को पहले सबसे पहले रिमूव करता हूँ। और यहाँ से हम लोग अपने वैल्यू को रिमूव करते हैं, इसको रिमूव करते हैं। और यहाँ से सबसे पहले अपने JavaScript मोड के अंदर आते हैं और हम लोग अपने जॉनरा लिस्ट के ऊपर मैप करेंगे, जिसके अंदर से हम लोग अपने जॉनरा को निकालेंगे। यानी कि जॉनरा को हम लोगों ने निकाल लिया। अब इसी जॉनरा के बेसिस पे हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपने इस ड्रॉप डाउन मेन्यू को रन करेंगे, ठीक है। इसको सेव करते हैं तो यहाँ पे हम लोग के पास एक एरर आ रहा है। एरर क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने वैल्यू का नहीं यूज़ किया है, तो उसको अभी हम लोग कर लेंगे। और यहाँ से मैं अपने JavaScript मोड के अंदर आके जॉनरा के अंदर जो हम लोग का नेम है उसको मैं सबसे पहले शो कराता हूँ, ठीक है। अब हम लोग अपने ब्राउज़र के अंदर आते हैं और यहाँ पे देखो तो मैं ओपन कर रहा हूँ तो हम लोग का सारा का सारा यहाँ पे जॉनरा दिख रहा है। सबके ऊपर हम लोग का सर्कल दिख रहा है क्योंकि अभी हम लोग को इस पर ऑन चेंज वगैरह लगाना है, तो वो भी अभी हम लोग वन बाई वन करके लगा देते हैं, ठीक है। बट हम लोगों ने अपने सारे के सारे जॉनरा को शो करा दिया। यहाँ पे हम लोग का पैनल पोजीशन आ रहा है तो इसको भी जल्दी से हम लोग हटा देते हैं। तो ये रहा हम लोग का पैनल पोजीशन जिसकी ज़रूरत नहीं है हम लोग को। अब यहाँ पे, यहाँ पे ये हम लोग को बटन दिख रहा है, तो इस बटन को सबसे पहले मैं यहाँ से रिप्लेस करता हूँ। लेट सपोज that कि मैं यहाँ पे अपने बटन के प्लेस पे एक एच वन को लगाऊंगा जिसके अंदर हम लोग का जॉनरा लिखा रहेगा।
ठीक है। और यहाँ से इसका क्लास नेम हम लोग का हो जाएगा कर्सर पॉइंटर, क्योंकि ये हम लोग का एक टेक्स्ट है, कर्सर पॉइंटर। तो ये हम लोग का एक एच वन है, तो अब इस पर हम लोग का कर्सर है वो हम लोग के पॉइंटर की तरह वर्क करेगा। तो अगर मैं यहाँ पे आऊँ तो ये देखो सिंपल हम लोग का जॉनरा दिख रहा है, जिसको क्लिक करने पे ये हम लोग का ड्रॉप डाउन आ रहा है। ये काफ़ी हम लोग का सिमिलर है। बट यहाँ पे अगर हम लोग इसको रिफ्रेश करें तो यहाँ पे देखो सबसे पहले जब हम लोग का पेज लोड हो रहा है तो हम लोग का यहाँ पे जॉनरा दिख रहा है। बट जैसे ही हम लोग किसी भी अपने जॉनरा को सेलेक्ट कर ले रहे हैं तो वो पर्टिकुलर जो सेलेक्टेड जॉनरा है वो हम लोग को यहाँ पे दिख रहा है। तो उस चीज़ को भी हम लोग को यहाँ पे अचीव करना होगा। तो चलिए उसको भी करते हैं। तो उसके लिए अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले तो यहाँ पे अपने वैल्यू के अंदर अपने हम लोग जॉनरा आईडी को सेट करेंगे। क्यों? क्योंकि जब भी हम लोग यहाँ पे अपने किसी भी जॉनरा को सेलेक्ट करेंगे तो हम लोग अपने एक स्टेट वेरिएबल के अंदर अपने वैल्यू को स्टोर करेंगे, अपने जॉनरा वाले आईडी को स्टोर करेंगे। एग्जाम्पल के लिए अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं एक स्टेट वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग आते हैं और यहाँ पे एक मैं स्टेट वेरिएबल क्रिएट करता हूँ, कॉन्स्ट जॉनरास, और यहाँ पे सेट जॉनरास हो जाएगा हम लोग का इक्वल्स टू यूज स्टेट, और इसके मैं टाइप को करेंट में यहाँ पे सेट नहीं करता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, मैं सिंपल यहाँ से अपना ये जो हम लोग का drop down menu radio group है इसके अंदर अब मैं यहाँ पे दो चीज़ का यूज़ करूँगा। सबसे पहले तो अपने वैल्यू का यूज़ करूँगा और दूसरे के अंदर ऑन वैल्यू चेंज का। तो यहाँ पे ये हम लोग का एक वैल्यू एट्रीब्यूट आता है जिसके अंदर हम लोग अपने बेसिकली जॉनरा को शो कराएंगे और ऑन वैल्यू चेंज के अंदर हम लोग अपने सेट जॉनरा को कॉल करेंगे, ठीक। अब मैं क्या करता हूँ, मैं अगेन अपने यहाँ पे कोड के अंदर आता हूँ और यहाँ से अपने जॉनरा के अंदर कॉमेडी को लेट सपोज that मैंने सेलेक्ट कर लिया। तो देखो हम लोग के कॉमेडी के अंदर यहाँ पे डॉट दिख रहा है। अब यहाँ से हम लोग इसको इंस्पेक्ट करते हैं और यहाँ से हम लोग अपने कंसोल को ओपन करते हैं, ठीक है। यहाँ पे each child should have a unique key, क्योंकि हम लोगों ने मैप किया है अपने जॉनरा के ऊपर और हम लोगों ने अभी तक की को अप्लाई नहीं किया हुआ है, तो उसको अभी हम लोग कर लेंगे। बट उससे पहले यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं जैसे ही इसको यहाँ पे सेट करूँगा अपने जॉनरा को, मैं यहाँ पे कंसोल लॉक कराऊँगा चेक करने के लिए कि क्या हम लोग के जॉनरा की वैल्यू आ क्या रही है। तो इसको सेव करते हैं हम लोग और अगेन हम लोग अपने ब्रेव को ओपन करते हैं और यहाँ से हम लोग अपने एक्शन को सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखो हम लोग को 28 दिख रहा है। अगर मैं यहाँ से क्राइम को सेलेक्ट करूँ तो हम लोग को 80 दिख रहा है। अगर मैं यहाँ से एनिमेशन को सेलेक्ट करूँ तो हम लोग को 16 दिख रहा है। यानी कि यहाँ पे हम लोग सक्सेसफुली अपने इस स्टेट के अंदर अपने जॉनरा आईडी को सेलेक्ट कर ले रहे हैं।
बट यहाँ पे एक हम लोग के पास कैच है। वो कैच क्या है कि जैसे ही मैं यहाँ पे अपने जॉनरा को सेट कर रहा हूँ, मुझे क्या करना है, हम लोग को अपने मूवी सेक्शन के अंदर आ करके अपने इस जॉनरा को पास करना है। यानी कि हम लोग को अपने इस जॉनरा वाले वैल्यू को किसी तरह करके अपने इस अपने इस यूज़ मूवी हुक के अंदर हम लोग को पास करना है। अब ये जो हम लोग का यूज़ मूवी हुक है, इसको हम लोग अपने मूवी लिस्ट के अंदर यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे देखो तो ये रहा हम लोग का यूज़ मूवी लिस्ट। तो किसी तरह करके हम लोग को अपने इस जॉनरा वाले वैल्यू को अपने यूज़ मूवी लिस्ट के अंदर, यानी कि यूज़ मूवी कंपोनेंट के अंदर पास करना है। तो ये करेंट में हम लोग का पॉसिबल तो लग नहीं रहा है। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं अपने app dot T S S के अंदर आऊँ तो यहाँ पे देखो हम लोग के पास ऑल राउट है और यहाँ पे हम लोग के पास नैव बार क्रिएट है। तो हम लोग को क्या करना होगा, हम लोग को अपने इस जॉनरा को सबसे पहले अपने ऐप के अंदर यूज़ करना होगा। उसके बाद अपने ऐप के थ्रू अपने हम लोग को ऐप राउट के अंदर पास करना होगा। उसके बाद किसी तरह करके हम लोग को अपने मूवी लिस्ट के अंदर पास करना होगा, जो कि हम लोग का करेंट में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग को प्रॉप्स ड्रिलिंग करनी पड़ रही है। तो इससे सिंपल अप्रोच ये रहेगा हम लोग का कि हम लोग एक कॉन्टेक्स्ट को क्रिएट कर लें। तो हम लोग एक कॉन्टेक्स्ट को क्रिएट करेंगे और यहाँ पे ये जो हम लोग वेरिएबल के अंदर अपने जॉनरा आईडी को स्टोर कर रहे हैं, इसी जॉनरा आईडी को अपने हम लोग कॉन्टेक्स्ट के अंदर स्टोर करेंगे, ताकि डायरेक्टली हम लोग अपने उस कॉन्टेक्स्ट को अपने मूवी लिस्ट के अंदर कॉल कर सकें और वहाँ से अपने डेटा को हम लोग अपने इस यूज़ मूवी हुक के अंदर पास कर सकें। तो अगेन अब हम लोग का सिंपल अप्रोच ये है कि हम लोग सबसे पहले तो एक कॉन्टेक्स्ट एपीआई को क्रिएट करें। तो अब हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे आकर के अपने एसआरसी के अंदर एक कॉन्टेक्स्ट नाम का फोल्डर क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कॉन्टेक्स्ट नाम का फोल्डर क्रिएट किया। अब अपने हम लोग इस फोल्डर के अंदर बेसिकली क्या करने वाले हैं, सबसे पहले तो हम लोग एक कॉन्टेक्स्ट क्रिएट करेंगे जो कि होगा हम लोग का एक न्यू फाइल हम लोग क्रिएट करते हैं, जो कि होगा हम लोग का genres dot context dot T S X. ठीक, तो यहाँ पे हम लोगों ने एक कॉन्टेक्स्ट को क्रिएट कर लिया। अब इस बेसिकली कॉन्टेक्स्ट के अंदर क्या होगा, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं एक प्रोवाइडर क्रिएट करता हूँ और उस प्रोवाइडर को हम लोग को एक्सपोर्ट करना होगा। तो यहाँ पे एक्सपोर्ट कॉन्स्ट जॉनरा प्रोवाइडर, जिसको, जिसकी हेल्प से बेसिकली हम लोग अपने पूरे ऐप कंपोनेंट को रैप करेंगे, इक्वल्स टू, और इसके अंदर हम लोग अपने चिल्ड्रन को लेंगे। ठीक, और यहाँ पे जो हम लोग का चिल्ड्रन होगा, और यहाँ पे जो हम लोग का चिल्ड्रन होगा वो हम लोग का React, React नोड टाइप का होगा। ठीक, और यहाँ पे आकर के हम लोग क्या करते हैं, अपने इस चिल्ड्रन को अपने हम लोग जॉनरा कॉन्टेक्स्ट के अंदर रैप करेंगे, बट उससे पहले हम लोग को अपने जॉनरा कॉन्टेक्स्ट को क्रिएट भी करना होगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले अब अपने हम लोग जॉनरा कॉन्टेक्स्ट को क्रिएट कर लेते हैं। तो एक्सपोर्ट कॉन्स्ट जॉनरा कॉन्टेक्स्ट, अब इसको क्रिएट करने के लिए हम लोग अपने क्रिएट कॉन्टेक्स्ट फंक्शन का यूज़ करेंगे जो कि हम लोग को React के थ्रू मिल रहा है। अब इसके अंदर बेसिकली हम लोग को अपने ऑब्जेक्ट के अंदर जो भी डेटा को हम लोग अपने कॉन्टेक्स्ट के थ्रू यूज़ करना चाहते हैं उसको हम लोग पास करेंगे। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हम लोग एक स्टेट क्रिएट करते हैं कॉन्स्ट, इसका नाम मैं दे देता हूँ जॉनरा और सेट जॉनरास, और यहाँ पे यूज़ स्टेट को हम लोग इंपोर्ट कर लेते हैं और बेसिकली इसके अंदर मैंने नल वैल्यू को सेट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग अपने कॉन्टेक्स्ट के अंदर इन दोनों चीज़ों को यूज़ करने वाले हैं। बेसिकली हम लोग का एक स्टोरेज है यानी कि एक वेरिएबल है, और दूसरा हम लोग का फंक्शन है जिसकी हेल्प से हम लोग अपने इस वेरिएबल को अपडेट करेंगे। बेसिकली यही तो हम लोग का यूज़ स्टेट होता है। तो यहाँ पे अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपने जॉनरा का इनिशियल वैल्यू सेट करेंगे जो कि हम लोग का नल होगा। साथ ही साथ हम लोग अपने सेट जॉनरा को भी यहाँ पे इनिशियल वैल्यू देने वाले हैं। तो ये हम लोग का एक फंक्शन है जो कि हम लोग का एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा, ठीक। अब यहाँ पे ये जो चीज़ है इसके लिए हम लोग को इंटरफेस भी क्रिएट करना होगा, यानी कि अपने कॉन्टेक्स्ट का हम लोग को इंटरफेस क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे हम लोग अपने एंगल ब्रैकेट का यूज़ करेंगे और इसके अंदर मैं करली ब्रेसेस का यूज़ करूँगा, बेसिकली अपने ऑब्जेक्ट का यूज़ करूँगा। और यहाँ पे जो हम लोग का जॉनरा है ये या तो हम लोग का नंबर टाइप होगा या फिर ये हम लोग का नल होगा। और हम लोग का जो सेट जॉनरा है जो कि हम लोग का एक फंक्शन है जिसके अंदर हम लोग किसी डेटा को लेंगे, ठीक, और वो डेटा हम लोग का नंबर टाइप का होगा। और ये हम लोग का यहाँ से वॉइड यानी कि एम्प्टी यानी कि कुछ भी रिटर्न नहीं करेगा। अब यहाँ पे ये जो हम लोग का डेटा है वो डेटा एक्चुअल में क्या है, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो, अगर हम लोग जॉनरा को ही ओपन करें तो यहाँ पे हम लोग का ऑन वैल्यू चेंज कॉल हो रहा है, फंक्शन कॉल हो रहा है हम लोग के ड्रॉप डाउन मेन्यू के अंदर, जिसके अंदर बेसिकली हम लोग अपने सेट जॉनरा को कॉल कर रहे हैं। ये सेट जॉनरा हम लोग का एक फंक्शन है, तो यहाँ पे हम लोग इसको इस तरह नहीं लिख रहे हैं क्योंकि ये हम लोग का ऑटोमेटिक यहाँ से पास हो जाता है वैल्यू। सिमिलर चीज़ हम लोग यहाँ पे अपने कॉन्टेक्स्ट के अंदर भी यही कर रहे हैं कि ये जो हम लोग का सेट जॉनरा है इसके अंदर हम लोग के पास एक डेटा आएगा जो कि हम लोग का नंबर टाइप का होगा। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे TypeScript का यूज़ कर रहे हैं ताकि हम लोग की टाइप सेफ्टी हो सके, हम लोग पहले इसको स्पेसिफाई कर सकें कि किस टाइप का डेटा हम लोग ले रहे हैं, किस टाइप का डेटा हम लोग पास कर रहे हैं, वो सारी चीज़ों के लिए, ठीक। तो यहाँ पे देखो हम लोगों ने जॉनरा कॉन्टेक्स्ट क्रिएट कर दिया। अब बेसिकली हम लोग को रिटर्न करना है अपने इसी वाले जॉनरा के अंदर जो दो चीज़ें हम लोग के पास हैं उसको। तो उसको रिटर्न करने के लिए सबसे पहले तो मैं यहाँ से एक रिटर्न क्रिएट करता हूँ जिसके अंदर अब हम लोग अपने जॉनरा कॉन्टेक्स्ट के थ्रू प्रोवाइडर को कॉल करेंगे और यहाँ पे अपने चिल्ड्रन को हम लोग रैप कर देंगे। ठीक, अब इसके थ्रू हम लोग अपने वैल्यू को पास करेंगे। तो करंट में मैं एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्रिएट करना चाहूँगा, तो कॉन्स्ट वैल्यू नाम का मैंने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया, जिसके अंदर हम लोग अपने जॉनरा को स्टोर करेंगे और सेट जॉनरा को स्टोर करेंगे और सिंपल हम लोग अपने इसी वैल्यू को यहाँ पे पास कर देंगे। सेव करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे हम लोगों ने अपने वैल्यू को पास कर दिया। अब मैं एक काम करता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो अभी हम लोग के पास थोड़ा सा टाइप एरर है। जैसे यहाँ पे देखो number is not assignable to a type string. इस सारी चीज़ों को अभी हम लोग करेक्ट करने वाले हैं थोड़ी देर में, बट उससे पहले हम लोग इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं। तो मैं अब यहाँ से क्या करता हूँ, अपने इस वाले को यहाँ से रिमूव करता हूँ। अब यहाँ पे हम लोगों ने अपने इस वाले स्टेट के प्लेस पे हम लोगों ने जो अपने कॉन्टेक्स्ट के थ्रू स्टेट क्रिएट किया है, यानी कि ये वाला स्टेट, इसका अब हम लोग यूज़ करेंगे। बट उससे पहले हम लोग को अपने main dot T S S के अंदर जो ये हम लोग का ऐप है इसको रैप करना होगा। किसके साथ रैप करना होगा, हम लोगों ने जो अभी जॉनरा कॉन्टेक्स्ट क्रिएट किया है। तो यहाँ पे हम लोग अपने जॉनरा प्रोवाइडर को कॉल करेंगे और इसके अंदर हम लोग अपने ऐप को रैप कर देंगे। अब ऐप के अंदर जितने भी हम लोग के कंपोनेंट्स हैं वो सारे के सारे एक्सेस कर पाएंगे हम लोग के जॉनरा को। ठीक, तो सबसे पहले तो हम लोग को अपने इसी जॉनरा वाले कंपोनेंट के अंदर ही इसको ऐड करना होगा। तो अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं सिंपल अपने कॉन्टेक्स्ट को यहाँ पे कॉल करूँगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे यूज़ कॉन्टेक्स्ट का यूज़ करूँगा और इसके अंदर जो हम लोगों ने जॉनरा कॉन्टेक्स्ट को क्रिएट किया है उसको मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर दूँगा। ठीक है, अब उसके अंदर हम लोगों ने दो वैल्यू को पास किया था, एक हम लोग का जॉनरा था और दूसरा हम लोग का सेट जॉनरा फंक्शन था। ठीक, तो यहाँ से देखो सिंपल हम लोग का सेट जॉनरा ऑटोमेटिक यहाँ पे कॉल हो गया। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे आकर के फिर जॉनरास होगा I believe, इसको सेव करते हैं, कॉन्टेक्स्ट के अंदर आते हैं तो जॉनरास है। ठीक है, अब हम लोग क्या करते हैं, अगेन इसको एक बार चेक करके देखते हैं। तो यहाँ पे अगर देखो तो कॉन्सोल लॉग में मे भी अभी काम करे ये, तो ये देखो हम लोग का 18 आ रहा है, 16 आ रहा है। तो ये जो डेटा है ये हम लोग के अभी करंट में जॉनरास के अंदर है। ठीक, अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक ऑन चेंज नाम का एक फंक्शन क्रिएट करेंगे। वो फंक्शन बेसिकली क्या होगा, उसकी हेल्प से सबसे पहले तो हम लोग अपने जो हम लोगों ने डायरेक्टली अपने सेट जॉनरा को कॉल किया है इसको अब हम लोग डायरेक्टली नहीं कॉल करेंगे। हम लोग यहाँ पे एक ऑन चेंज नाम का फंक्शन क्रिएट करेंगे। ठीक, और इसके अंदर अब हम लोग अपने सेट जॉनरा को कॉल करके इसके थ्रू अब हम लोग अपने वैल्यू को पास करेंगे। तो यहाँ से मैं अपने ऑन चेंज को कॉल करता हूँ। ठीक है, अब यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है कि ये ऑन चेंज के थ्रू हम लोग अपने वैल्यू को गेट कैसे करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग के पैरामीटर के अंदर एक डेटा आएगा। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ पे अपने डेटा को प्रिंट कराता हूँ तो आप देखना, इसको सेव करते हैं हम लोग, अगेन अपने ब्राउज़र के अंदर आते हैं, और यहाँ से मैं अपने जॉनरा को सेलेक्ट करता हूँ तो ये देखो हम लोग को थर्टी फाइव मिल रही है। अगेन मैं करूँ तो हम लोग को एटीन आ रहा है, यानी कि हम लोग के पैरामीटर के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट वो वैल्यू हम लोग का पास हो रहा है डेटा के अंदर। अब इसी डेटा को हम लोग को अपने सेट जॉनरा के अंदर पास करना है। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ? ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि मैं नेविगेट कर सकूँ। अब यहाँ पे मैंने अपने डेटा के अंदर इस डेटा को पास किया, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, मैं सिंपल यहीं से नेविगेट करना चाहता हूँ अपने इस वाले राउट के अंदर, यानी कि ऑल राउट को मैं ओपन करूँ तो अपने स्लैश मूवी वाले राउट के अंदर मैं नेविगेट करूँगा। तो यहाँ से मैं जॉनरा के अंदर ही तो नेविगेट करने के लिए अगेन हम लोग अपने यूज़ नेविगेट का यूज़ करने वाले हैं, जो कि हम लोग के React राउटर के थ्रू हम लोग को मिलता है, ठीक है। तो मैं यहाँ से अपने इस यूज़ नेविगेट को यहाँ पे इनिशियलाइज़ कर देता हूँ। तो इसको नेविगेट नाम देते हैं हम लोग, जिसके अंदर हम लोग अपने यूज़ नेविगेट को कॉल करेंगे। और यहाँ पे आकर के मैं अपने नेविगेट के थ्रू अपने स्लैश मूवीज़ पे नेविगेट करूँगा। सेव करते हैं, एक बार हम लोग इसको चेक करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैं आ गया, इसको अगेन हम लोग रिफ्रेश करते हैं। तो करेंट में देखो हम लोग अपने मूवीज़ के अंदर ही हैं। मैं यहाँ से अपने होम के अंदर आता हूँ। होम हम लोग का इम्प्लीमेंट हुआ तो है, या फिर होम हम लोग का मे बी इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। तो हम लोग अपने टीवी सोर्स के अंदर आते हैं और यहाँ से हम लोग अपने जॉनरा के अंदर एक्शन को सेलेक्ट करते हैं। तो देखो हम लोग अपने मूवी वाले राउट के अंदर चले गए, बट यहाँ पे अभी हम लोग के एक्शन से रिलेटेड मूवी नहीं आ रही है हम लोग की। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि अब हम लोग को अपने क्वेरी परम के अंदर, यानी कि अपने इस मूवी लिस्ट वाले जो एंड पॉइंट है, इसके अंदर हम लोग को अपने क्वेरी परम के अंदर अपने जॉनरा आईडी को पास करना होगा। बेसिकली जो अभी हम लोगों ने यहाँ पे इसको इंटीग्रेट किया था, तो यहाँ पे भी दिख ही नहीं रहा है हम लोग को कोई भी क्वेरी परम, ये नेटवर्क इशू है हम लोग का। तो यहाँ पे आते हैं अगेन हम लोग अपने वी एस कोड के अंदर, और यहाँ से मैं इन दोनों को क्लोज़ करता हूँ और अपने मूवी लिस्ट को मैं ओपन करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग को क्या करना होगा, जैसे ही हम लोग अपने यूज़ मूवी लिस्ट को कॉल करेंगे तो यहाँ पे अपने इस फंक्शन के अंदर ही हम लोग को अपने जॉनरा को पास करना होगा। अब वो चीज़ हम लोग कैसे करेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले अगेन हम लोग को अपने जॉनरा कॉन्टेक्स्ट को कॉल करना होगा। तो यहाँ पे यूज़ कॉन्टेक्स्ट, जिसके अंदर हम लोग का जो जॉनरा कॉन्टेक्स्ट है उसको कॉल करेंगे, और यहाँ पे हम लोग अगेन डिस्ट्रक्चर कर लेते हैं अपने जॉनरास को, क्योंकि यहाँ से हम लोग अपडेट नहीं करने वाले हैं, तो हम लोग अपने सेट जॉनरा को यहाँ पे इंपोर्ट ही नहीं करेंगे, यानी कि उसको यहाँ पे हम लोग फेच ही नहीं करेंगे, ठीक। तो यहाँ से मैंने अपने जॉनरा को गेट किया। अब मैं अपने इसी जॉनरा को यहाँ से इसके अंदर पास करने वाला हूँ अपने फंक्शन के अंदर। और यहाँ पे देखो तो हम लोग को एक एरर आ रहा है। एरर क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने उसको गेट ही नहीं किया है। तो अपने हम लोग यूज़ मूवी लिस्ट के अंदर यहाँ पे हम लोग एक जॉनरा को लेंगे जो कि हम लोग का ऑप्शनल होगा, क्योंकि लेट्स सपोज that किसी पर्सन ने जॉनरा को सेलेक्ट ही नहीं किया तो इसकी वैल्यू को हम लोग ऑप्शनल रखेंगे और यहाँ पे या तो हम लोग का जॉनरा नंबर टाइप होगा या फिर ये हम लोग का नल होगा, ठीक। और उसके बाद यहाँ पे देखो तो हम लोग अपने एपीआई क्लाइंट के अंदर जो गेट मेथड को कॉल कर रहे हैं, उसके बाद ही यहाँ पे हम लोग एक ऑब्जेक्ट को पास करेंगे और अपने ऑब्जेक्ट के अंदर हम लोग परम्स को यूज़ करने वाले हैं। तो परम्स भी हम लोग का एक टाइप का ऑब्जेक्ट है। इसके अंदर अब हम लोग वो सारे एंड पॉइंट्स को लिखेंगे, वो सारे क्वेरी परम्स को लिखेंगे जो जो हम लोग का क्वेरी परम ये वाला एंड पॉइंट सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे अभी तो कोई हम लोग का दिखाई नहीं दे रहा है क्वेरी परम्स। यहाँ पे देखो क्वेरी परम्स के अंदर हम लोग का केवल लैंग्वेज दिख रहा है, I believe ये रहा हम लोग का। तो ये रहा देखो सारे के सारे क्वेरी परम्स, जिसके अंदर हम लोग अपने इस विद जॉनरा वाले क्वेरी परम का यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे अब हम लोग क्या करते हैं, अपने क्वेरी परम के अंदर सिमिलर नेम हम लोग को लिखना होगा विथ अंडर स्कोर जॉनरास, और इसके अंदर हम लोग अपने जॉनरा को पास करेंगे। तो यहाँ पे देखो तो हम लोग का एकदम सिमिलर है ना, विथ जॉनरास एकदम हम लोग का यहाँ पे सिमिलर है। सेव करते हैं इसको और अगेन अगर हम लोग अपने ब्राउज़र के अंदर आकर के इसको चेक करें, इसको रिफ्रेश करते हैं हम लोग और यहाँ से इसको क्लोज़ करते हैं। जॉनरा के थ्रू हम लोग अपने एनिमेशन को सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखो ये हम लोग का बिल्कुल भी अपडेट नहीं हुआ। मैं अगेन डॉक्यूमेंट्स को सेलेक्ट करता हूँ, फैमिली को सेलेक्ट करता हूँ, तो कुछ भी नहीं हो रहा है। उसके पीछे कारण क्या है? कारण ये है कि हम लोग जैसे ही अपने जॉनरा को सेलेक्ट कर रहे हैं, हम लोग को रिफेच करना होगा अपने डेटा को। तो यहाँ पे हम लोग को अपने डिपेंडेंसी एरे के अंदर अपने जॉनरास को भी पास करना होगा। अब अगर हम लोग इसको सेव करें और यहाँ पे आऊँ, मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ से अपने जॉनरा के थ्रू मैं अपने एनिमेशन को सिलेक्ट करता हूँ। तो देखो जैसे ही मैंने एनिमेशन सेलेक्ट किया, हम लोग का डेटा रीफेच हुआ। अगेन मैं यहाँ से क्राइम को सेलेक्ट करूँ तो ये रहा हम लोग का सारा का सारा क्राइम का डेटा। बट यहाँ पे देखो तो हम लोग के पास एक छोटी सी इशू है। वो इशू ये है कि यहाँ पे हम लोग का जो जॉनरा है वो टेक्स्ट हम लोग का एडिट नहीं हो रहा है। वो ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि जो हम लोगों ने एच वन क्रिएट किया था, उस एच वन को हम लोगों ने डायरेक्टली हार्ड कोड कर दिया है अपने जॉनरास से। एग्जाम्पल के लिए अगेन अगर मैं अपने वी एस कोड को ओपन करूं और अपने जॉनरास को ओपन करूं तो यहाँ पे देखो हम लोग का सिंपल जॉनरा दिख रहा है, बट इसको हम लोग को डायनेमिक बनाना होगा। लेट्स सपोज that मैं यहाँ पे अपने इस स्टेट वाले के अंदर जो कॉन्टेक्स्ट के अंदर हम लोगों ने जॉनरा को स्टोर किया हुआ है उसको अगर मैं यहाँ पे प्रिंट कराऊँ तो यहाँ पे देखो इशू क्या आएगा कि यहाँ पे हम लोग को आईडी दिख रही है, बट हम लोग को आईडी नहीं, हम लोग का नेम चाहिए, उस जॉनरा का नेम चाहिए। तो उसके लिए अगेन हम लोग को एक सिंपल स्टेट वेरिएबल क्रिएट करना होगा। अब ये वाला जो स्टेट वेरिएबल है हम लोग इसको अपने लोकल इसी वाले कंपोनेंट के अंदर ही क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कॉन्स्ट जॉनरास नेम, या फिर इसको जॉनरा नेम कर देते हैं, और इसके यहाँ सेट Genre name use state, और करंट में मैं इसको एम्प्टी ही छोड़ देता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं जैसे ही अपने इस drop down menu radio item के ऊपर क्लिक करूँगा, मैं अपने इस सेट जॉनरा फंक्शन को कॉल करके अपने पर्टिकुलर जॉनरा नेम को, यानी कि ये वाले नेम को सेट करूँगा। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं ऑन क्लिक क्या हम लोग का वर्क करता है। तो ऑन क्लिक के अंदर मैं यहाँ पे सिंपल कॉल करूँगा सेट जॉनराज नेम, और इसके अंदर हम लोग अपने जॉनरा नेम को पास करेंगे, ठीक है, सॉरी जॉनरा डॉट नेम को, ठीक। सेव करते हैं इसको, और यहाँ से मैं आकर के इसको कॉन्सोल लॉग कराता हूँ। Let suppose that क्या है हम लोग का जॉनरा नेम। सेव करते हैं। अगेन हम लोग अपने ब्राउज़र को ओपन करते हैं और इंस्पेक्ट करके हम लोग देखते हैं इसको ज़रा, कॉन्सोल क्लीन कर दें इसको, एक्शन। तो यहाँ पे देखो हम लोग को एक्शन दिख रहा है, डॉक्यूमेंट्री, यानी कि ये हम लोग का प्रॉपर वर्क कर रहा है। अब हम लोग को क्या करना होगा, हम लोग को छोटा सा कंडीशनल रेंडर करना होगा यहाँ पे अपने हार्ड कोडेड जॉनरा को। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अगर हम लोग के पास कोई भी जॉनरा की वैल्यू नहीं होगी तो हम लोग सिंपल यहाँ पे जॉनरा शो कराएंगे, और लेट सपोज that genre के अंदर कोई हम लोग की जॉनरा की वैल्यू आ गई तो हम लोग अपने जॉनरा नेम को शो कराएंगे। बस इतना ही हम लोग को करना है। तो अगेन अगर मैं अपने ब्राउज़र को ओपन करूँ तो देखो हम लोग को डॉक्यूमेंट्री दिख रहा है। एडवेंचर को अगर मैं सेलेक्ट करूँ तो यहाँ पे हम लोग को सिंपल एडवेंचर दिख रहा है। अगर मैं अपने पेज को रिफ्रेश करूँ तो यहाँ पे देखो हम लोग को जॉनरा दिख रहा है। तो हम लोगों ने सक्सेसफुली अपने जो हम लोग के यहाँ पे पेज के अंदर जॉनरा सिलेक्शन वर्क कर रहा है वैसे ही हम लोगों ने यहाँ पे इसको इम्प्लीमेंट कर दिया है। तो होपफुली आपको समझ में आ गया हो। यहाँ पे अभी हम लोग का थोड़ा सा टाइपो एरर है जिसको हम लोग अपने आगे आने वाले वीडियोस के अंदर रिजॉल्व कर देंगे, वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है हम लोग का। तो होपफुली आपको समझ में आ गया हो। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर पूछना। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलते हैं, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.